Tractor लेने की बात आती है तो भाई महीनों के हिसाब से सोचा जाता है कि भाई कौन सा ट्रैक्टर लेना चाहिए। 5-7 लाख रुपए अगर खर्च कर रहे हैं तो एक बेस्ट ट्रैक्टर लेना चाहिए। ट्रैक्टर लेने के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी ये है जिसकी सबसे ज़्यादा आपको डिमांड है, जिसकी ज़रूरत आपको रोज़ पड़ती है, वो फीचर उस ट्रैक्टर में होने चाहिए। तो ये है Eicher का 333 super plus 5 star tractor. आइए देखते हैं इसमें क्या कुछ मिलता है। सबसे पहले तो इसको 360 डिग्री कवर करते हैं। ये है इसकी प्रॉपर लेफ्ट प्रोफाइल। यहाँ पर देखिए Eicher को मेंशन किया है। साइड में यहाँ पर जाली मिल जाती है। यहाँ पर ये स्टार्स, ये देखिए बहुत सारे स्टार्स दिए गए हैं, ग्राफिक्स। यहाँ पर 333 को मेंशन किया है, नीचे 5 स्टार। इसके बोनट को ओपन करने के लिए इसके साइलेंसर का जो पैटर्न है कुछ इस तरीके का है। ये देखिए इस ट्रैक्टर में 47 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिलती है, यानी कि 47 लीटर डीजल आप इसमें रख सकते हो। फ्रंट में 16 इंचेस के व्हील ऑफर किए गए हैं। आइए देख लेते हैं टायर। MRF company के टायर हैं और शक्ति लाइफ सीरीज़ के हैं। टायर साइज भी देख लेते हैं जो कि है 6/16 के टायर मिलते हैं। फ्रंट टायर में जो ग्रिप्स हैं कुछ इस तरीके की हैं। 3 रो पैटर्न में टायर मिलते हैं। जिसका मैं अभी रिव्यू कर रहा हूँ उसमें मैकेनिकल स्टीयरिंग मिलती है, लेकिन ये जो है पावर स्टीयरिंग में भी आता है। फ्रंट में कंपनी फिटेड बम्पर मिलता है, ये देखिए, जो कि काफ़ी ज़्यादा हैवी है। इसकी फ्रंट प्रोफाइल कुछ इस तरीके की है, काफ़ी ज़बरदस्त और काफ़ी स्मार्ट लग रहा है। सेंटर में Eicher का 3D में लोगो मिलता है। 2 हेडलाइट्स मिल जाती हैं जो कि हेलोजन बल्ब के साथ में ही है। फ्रंट रेडिएटर ग्रिल, ये देखिए यहाँ पर ये इसके लुक को इन्हेंस करने के लिए अलग सा काफ़ी अच्छा डिज़ाइन दिया है। राइट साइड में भी यहाँ पर जाली मिलती है। साइड टर्न इंडिकेटर यहाँ पर प्लेस किए गए हैं। टूटने उटने का झंझट नहीं रहता भाई, यहाँ पर ही सब कुछ फिक्स है। ये सारी चीज़ें जो हैं अच्छी लगती हैं। राइट साइड में भी यहाँ पर Eicher को मेंशन किया है, स्टार्स अगेन 333, यहाँ पर 5 स्टार। इसके बोनट को ओपन करने के लिए। आइए वहाँ की बात करते हैं जहाँ से इस ट्रैक्टर की परफॉर्मेंस निकल कर आती है। जी हाँ, आप बिल्कुल ठीक समझे, इसके इंजन की। कंपनी ने इसमें 2365 सीसी का ट्रिपल सिलेंडर इंजन दिया है। 2000 RPM engine rated RPM मिलते हैं। वाटर कूल्ड इंजन मिलता है। इंजन की मैक्सिमम पावर की अगर बात की जाए तो 36 HP का इसका इंजन है। ये RC में है, ठीक है, लेकिन इसकी मैक्सिमम पावर जो है वो खेतों में निकल कर आती है 39 HP की। यानी कि ये ट्रैक्टर जो है रिटर्न में RC में 36 HP का है, लेकिन आप खेतों में इससे 39 HP की पावर निकाल सकते हो, तो इसमें फ़ायदा आपका ही है। मुझे इसमें एक चीज़ और बहुत ज़बरदस्त लगी है, इसकी बैटरी देखिए राइट साइड में यहाँ पर है, फुल पैक की गई है। Eicher को यहाँ पर मेंशन किया है। काफ़ी अच्छी इसकी बिल्ड क्वालिटी है। यहाँ पर राइट साइड में यहाँ पर वाव सर्विस सुपर प्लस को मेंशन किया है। ये सुपर प्लस सीरीज़ का है। इस पर चढ़ने के लिए यहाँ पर ये फुटपैड दिया हुआ है।
डुअल क्लच मिल जाते हैं इसमें। गियर की अगर बात की जाए तो इसमें 8 फॉरवर्ड एंड 2 रिवर्स गियर मिलते हैं। 8 फॉरवर्ड कैसे हो गया, 4 तो इसमें मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ गियर बॉक्स मिलता है, लो एंड हाई, तो ये 8 हो गए, ठीक है। और रिवर्स में भी लो एंड हाई, तो ये 2 हो गए रिवर्स में। यहाँ पर ये PTO lever मिलता है और यहाँ पर इंजन किल करने के लिए लेफ़्ट साइड में यहाँ पर एक यूटिलिटी बॉक्स मिल जाता है। ये देखिए, ओ भाई यूटिलिटी बॉक्स क्या है, ये तो मोबाइल चार्जर है एक तरीके से, ठीक है, पैकिंग वाला। USB A charging port मिलता है, आराम से अपना फ़ोन इसमें रखिए और इसको लॉक कर दीजिए। काफ़ी ज़बरदस्त इसका ये फीचर है। यहाँ पर ये बैक रेस्ट मिल जाता है, ठीक है, और काफ़ी यहाँ पर स्पेस मिल जाता है और इसकी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी बेहतर है, काफ़ी सॉलिड है। सीट की अगर बात की जाए तो इसकी सीट जो है कंफर्टेबल है एंड सॉफ्ट भी है। ये देखिए बैक सपोर्ट भी मिलता है जो कि काफ़ी ठीक ठाक है और इसी के साथ साथ सीट जो है इसकी एडजस्टेबल है। यहाँ राइट साइड में एक यूटिलिटी बॉक्स मिलता है, ये देखिए चाबी यहाँ पर रखी हुई है, काफ़ी बेहतर लॉक करने के लिए। इसके ORVM का पैटर्न कुछ इस तरीके का है, काफ़ी वाइड है। इसके स्टीयरिंग का पैटर्न कुछ इस तरीके का है। ये देखिए कितने स्पोक व्हील हो गए, 1 2 3 4 स्पोक व्हील मिलता है। यहाँ पर एसर को मेंशन किया है। डैशबोर्ड कुछ इस तरीके का है। यहाँ पर एक डिस्प्ले मिलती है जहाँ पर आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशंस मिल जाएंगी। यहाँ पर देखिए फ्यूल गेज मिलता है, यहाँ पर बैटरी मीटर मिलता है, टेम्परेचर मीटर मिलता है और बाकी की सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट इंडिकेटर्स आपको इसमें मिल जाते हैं। यहाँ पर लेफ्ट साइड में लाइट कंट्रोल लीवर मिलता है और देखते हैं क्या है। यहाँ पर ये साइड टर्न इंडिकेटर्स, यहाँ पर ये हज़ार्ड लाइट, यहाँ पर ये रेस के लिए, यहाँ पर एक हॉर्न का स्विच मिल जाता है। इसके इग्निशन को कंपनी ने यहाँ पर प्लेस किया है, ये देखिए। डुअल ब्रेक लीवर्स मिल जाते हैं, रेस यहाँ पर दी हुई है। यहाँ पर ये लिफ्ट लीवर मिल जाते हैं। ब्रेकिंग सिस्टम की अगर बात की जाए तो इसमें डिस्क ब्रेकिंग सिस्टम मिलता है और तेल में डूबे हुए इसमें डिस्क मिलते हैं। पीछे 28 इंचेस के व्हील ऑफर किए हैं कंपनी ने। टायर साइज सबसे पहले देख लेते हैं, MRF company के हैं और शक्ति लाइफ प्लस सीरीज़ के हैं। टायर साइज भी मैं आपको दिखा देता हूं जो कि है 13.6 28। और टायर में जो ग्रिप्स हैं कुछ इस तरीके की हैं। MRF यहाँ पर लिखा हुआ है, ये देखिए। ऊपर की तरफ यहाँ पर देखिए साइड टर्न इंडिकेटर्स मिल जाते हैं जो कि हेलोजन बल्ब के साथ में आते हैं। यहाँ पर ये बहुत सारे नट्स वगैरह मिल जाते हैं एडिशनल इक्विपमेंट्स को अटैच करने के लिए। पीछे से इस ट्रैक्टर की प्रोफाइल कुछ इस तरीके की है।
यहाँ पर देखिए रिफ्लेक्टर मिलता है, बोल्टन रखने के लिए यहाँ पर ये सेक्शन मिलता है। यहाँ पर देखिए सीट को एडजस्ट करने के लिए एडजस्टेबल मिलता है। एक यहाँ पर चार्जिंग पोर्ट मिल जाता है एडिशनल एसेसरीज अटैच करने के लिए। प्रेशर पाइप यहाँ पर मिलता है। पीटीओ की अगर बात की जाए तो इसमें 31 HP का पीटीओ मिलता है, ठीक है। लिफ्टिंग कैपेसिटी की अगर बात की जाए तो इसमें 1800 kg की लिफ्टिंग कैपेसिटी मिलती है, लगभग 18 क्विंटल मानकर चलिए। मैं स्पेशल thanks करना चाहूँगा माँ पूर्णागिरी ट्रैक्टर्स को, जिन्होंने ये ट्रैक्टर मुझे आप तक पहुँचाने के लिए प्रोवाइड किया है। यदि आपको ऐसा ट्रैक्टर का कोई भी प्रोडक्ट चाहिए हो तो आप इनसे कांटेक्ट कर सकते हैं। इनका कॉन्टैक्ट नंबर और इनका एड्रेस आपकी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहा है।
आइए गाइस अब बात करते हैं इस ट्रैक्टर की प्राइस, माइलेज, वारंटी की। सबसे पहले बात कर लेते हैं वारंटी की। एसर कंपनी अपने इस नए ट्रैक्टर पर 2 साल की स्टैंडर्ड वारंटी देती है और 2000 घंटे तक स्टैंडर्ड वारंटी देती है। या तो समय पहले हो जाए या फिर घंटे पहले हो जाए तो वारंटी फिर वो ख़त्म हो जाएगी। हालांकि आप इसको एक्सटेंड भी करवा सकते हो। आइए बात करते हैं अब माइलेज की। आप रोड पर इससे लगभग 1 लीटर में 10 किलोमीटर की माइलेज निकाल सकते हो और अगर लोडिंग पर बात की जाए तो लगभग 1 घंटे में 3.5 लीटर से 4 लीटर तक ये डीजल पी जाएगा। प्राइस की अगर बात की जाए तो यह ट्रैक्टर ऑन रोड लगभग आपको 5,75,000 रुपये के आसपास मिल जाएगा। ये मैं आपको कैश बता रहा हूँ, ठीक है। और यदि आप फाइनेंस कराते हो तो लगभग 6 लाख रुपए के आसपास फाइल चार्ज वगैरह उसमें लग जाते हैं 20-25 हज़ार रुपये, ठीक है। तो लगभग आपको 6 लाख के आसपास मिल जाएगा। प्राइस का आप केवल रफ आइडिया ही माने, क्योंकि हर स्टेट की, हर डिस्ट्रिक्ट की और हर शोरूम की जो प्राइस होती है वो अलग अलग होती है। आप प्लस माइनस 5-10 हज़ार रुपये लेकर चल सकते हो। तो दोस्तों बस फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। मुझे उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी, तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ इसको शेयर कर दीजिए। अगर आपका कोई भी सवाल या फिर कोई भी सुझाव हो कमेंट करना ना भूलिएगा। और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो भाई technical SHT YouTube channel को आप सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस और इंपॉर्टेंट वीडियोस, जी हाँ भाई इंपॉर्टेंट वीडियोस समय समय पर लाता रहता हूँ। जय हिंद, वंदे मातरम।